नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पारा शिक्षकों ने सरकार को दिया अल्टीमेटम, मांगे पूरा नहीं किया तो स्थापना दिवस पर करेंगे प्रदर्शन। वेतनमान की मांग कर रहे टेट पास पारा शिक्षकों ने राज्य सरकार को अल्टीमेटम देते हुए कहा है कि यदि मांगे पूरी नहीं हुई तो राज्य स्थापना दिवस के मौके पर आयोजित कार्यक्रम के दौरान प्रदर्शन करेंगे। मंगलवार को राजभवन के समक्ष धरना पर बैठे पारा शिक्षकों ने सरकार के वादा खिलाफी के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। धरना पर बैठे पारा शिक्षकों ने कहा है कि सरकार एक महीने के अंदर वार्ता के जरिए समस्या के निदान का आश्वासन दिया था, लेकिन आज तक कोई कार्रवाई नहीं की गई। धरना पर बैठे टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के प्रदेश अध्यक्ष प्रमोद कुमार ने सरकार के नए नियमावली पर नाराजगी जताते हुए कहा है कि हम टेट पास पारा शिक्षक प्रशिक्षित होने के साथ टेट पास भी हैं। महाधिवक्ता ने भी मंतव्य दिया है कि टेट पास पारा शिक्षकों को वेतनमान दिया जा सकता है, इसके बावजूद सौतेला व्यवहार किया जा रहा है। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 20 अक्टूबर को, कई प्रस्तावों को मिलेगी मंजूरी। Jharkhand कैबिनेट की बैठक 20 अक्टूबर को होगी। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में आयोजित इस बैठक में कई अहम फैसलों पर मुहर लगेंगी। आने वाले समय में दीपावली और छठ महापर्व को देखते हुए सरकार कुछ सौगातें भी दे सकती है। बता दें, मंत्रिमंडल सचिवालय एवं निगरानी विभाग के मुताबिक 20 अक्टूबर गुरुवार को आयोजित इस बैठक में कम से कम एक दर्जन अहम फैसलों पर कैबिनेट की मुहर लग सकती है। बैठक का आयोजन शाम चार बजे से मुख्यमंत्री Hemant सोरेन की अध्यक्षता में होगी। धुर्वा स्थित प्रोजेक्ट भवन के कैबिनेट सभागार में बैठक होगी। गौरतलब है कि इस मीटिंग में Cm Hemant सोरेन सहित सभी विभागों के मंत्री, विभागीय सचिव, मुख्य सचिव, मुख्यमंत्री के प्रधान सहित अन्य लोग उपस्थित रहेंगे। सीबीएसई स्कूलों की तर्ज पर Jharkhand में जल्द खुलेंगे सरकारी स्कूल। कोडरमा के बागीटांड स्टेडियम में सरकार की महत्वाकांक्षी आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शिरकत करने पहुंचे Cm Hemant सोरेन ने कहा है कि राज्य भर में अगले साल निजी विद्यालयों से भी बेहतर सरकारी स्कूल खुलेंगे। इसको लेकर तैयारी चल रही है। शिक्षकों को इसके लिए अलग से प्रशिक्षण भी दिया जा रहा है। सीबीएसई पैटर्न पर इन स्कूलों का संचालन किया जाएगा और इन स्कूलों में राज्य के गरीबों के बच्चों को मुफ्त शिक्षा दी जाएगी। Cm Hemant ने गठबंधन सरकार की उपलब्धियों को गिनाते हुए विजन को सामने रखा। वहीं भाजपा का नाम लिए बिना विपक्ष पर जमकर निशाना भी साधा। सीएम ने कहा कि Jharkhand में 20 वर्षों तक राज करने वाली सरकारों ने बंद कमरे में योजनाओं को समाप्त कर दिया था। हमारी सरकार ने जहां नजरें नहीं जा रही थी वहां योजनाएं पहुंचाई है। पूर्व की सरकार में भूखमरी की स्थिति थी, हाथ में राशन कार्ड होने पर भी जान चली गई। न खाने के लिए अनाज दे रहे थे, न तन ढकने के लिए कपड़ा। हमने इस व्यवस्था को बदला है। हालांकि हमारी सरकार बनते ही कोरोना का प्रकोप आ गया। उस समय केंद्र के सौतेले व्यवहार के बावजूद हमने जंग जारी रखी। राज्य के किसी मजदूर को मरने नहीं दिया। पहले दो वर्ष कोरोना का प्रकोप रहा।
Jharkhand, बिहार, बंगाल, उड़ीसा व असम में 30 नवंबर को रेलवे ठप। आदिवासियों को sarna dharma code की मान्यता देने की मांग को लेकर मोराबादी मैदान के बापू वाटिका के सामने पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने विशाल जन प्रदर्शन किया। प्रदर्शन का नेतृत्व कर रहे पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि प्राकृतिक पूजक आदिवासियों की धार्मिक मान्यता का मामला है। आदिवासी न तो हिंदू हैं न ही मुसलमान, इनका अपना धर्म है। भारत सरकार इस पर फैसला ले और जल्द से जल्द sarna dharma code को लागू करे। बता दें, पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि अगर 20 नवंबर 2022 तक भारत सरकार sarna dharma code पर कोई निर्णय नहीं लेती है तो 30 नवंबर 2022 को देश के पाँच राज्य, जिसमें Jharkhand, बिहार, बंगाल, उड़ीसा और असम में रेल रोड चक्का जाम किया जाएगा। उन्होंने बताया है कि धरना प्रदर्शन में करीब 8000 से 10,000 लोग शामिल हुए। Jharkhand का प्रोडक्ट अफ्रीका देशों तक पहुंचाने की योजना। Jharkhand में बनने वाले तरह तरह के प्रोडक्ट को केंद्र सरकार के सहयोग से माली, मॉरिटानिया और रवांडा जैसे कई अफ्रीकी देशों के बाजार तक पहुंचाने की योजना है। इससे जुड़ी संभावनाओं की तलाश में माली, मॉरिटानिया के भारतीय राजदूत अंजनी कुमार और रवांडा के राजदूत आस्कर केरकेट्टा Jharkhand के दौरे पर हैं। बता दें, इस योजना पर Jharkhand के राज्यपाल रमेश बैस, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और मुख्य सचिव सुखदेव सिंह के साथ विचार विमर्श के बाद दोनों राजदूतों ने सोमवार मंगलवार को रांची, रामगढ़ और हजारीबाग जिले में अलग अलग उत्पादों की प्रोडक्ट यूनिट का निरीक्षण भी किया। गढ़वा के बुढ़ा पहाड़ पर सर्च ऑपरेशन में कई आईडी बरामद। Jharkhand के गढ़वा जिले के बुढ़ा पहाड़ से सटे थालिया व झंडी मुंडी पहाड़ से कोबरा 203 बटालियन ने भारी मात्रा में आईडी बरामद किए हैं। आईडी के साथ हैंड ग्रेनेड, हथियार एवं गोला बारूद सहित अन्य सामग्री बरामद की है। सर्च अभियान के दौरान पुलिस को फिर कामयाबी मिली है। इससे पहले भी नक्सलियों के खिलाफ पुलिस को सफलता मिली थी। पुलिस ने कई आईडी बरामद किए थे। बता दें, कोबरा 203 बटालियन के डिप्टी कमांडर जितेंद्र कुमार के नेतृत्व में Jharkhand पुलिस व सीआरपीएफ के संयुक्त कार्रवाई में पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। मंत्री जगरनाथ महतो प्रोटोकॉल तोड़कर स्कूली बच्चों के साथ गोलगप्पा खाया। Jharkhand के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने प्रोटोकॉल तोड़कर स्कूली बच्चियों के साथ गोलगप्पा खाया। इस दौरान स्कूली बच्चों ने शिक्षा मंत्री के साथ जमकर सेल्फी भी ली। इस दौरान उसी रास्ते से गुजर रहे प्रदेश के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने भी अपना काफिला रोककर गोलगप्पे का स्वाद चखा। बता दें, मंत्री जगरनाथ महतो ने अपने आधिकारिक ट्विटर अकाउंट से एक वीडियो शेयर किया है, जिसमें वे सड़क के किनारे स्कूली बच्चों से घिरे हैं और गोलगप्पे का लुत्फ उठा रहे हैं। शिक्षा मंत्री को अपने बीच पाकर बच्चों में भी खासा उत्साह देखा जा रहा है।
आपकी योजना आपकी सरकार में अब तक पहुँचे 10 लाख लोग। Jharkhand के हेमंत सोरेन सरकार का महत्वाकांक्षी महाअभियान आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार का आयोजन पिछले 12 अक्टूबर से राज्य भर के विभिन्न पंचायतों में किया जा रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इस महाअभियान का शुभारंभ गिरिडीह से किया था। इसके बाद मुख्यमंत्री चाईबासा, बोकारो और कोडरमा में आयोजित कार्यक्रम में शामिल होकर अभियान की समीक्षा कर रहे हैं। आपको बता दें कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम का आयोजन दो चरणों में किया जा रहा है। प्रथम चरण 12 से 22 अक्टूबर तक, वहीं दूसरा चरण 1 नवंबर से 14 नवंबर तक आयोजित होगा। इस महाअभियान में कुल नौ लाख संतावन हज़ार छः सौ चौदह लाभुकों से दस लाख चालीस हज़ार चार सौ छिहत्तर आवेदन प्राप्त किए जा चुके हैं। इनमें से चार लाख अठहत्तर हज़ार सात सौ सैंतालीस आवेदन का निष्पादन भी कर दिया गया है। dumka में अब न तो दुकान में और न ही बोतल में मिलेगा पेट्रोल। देर से ही सही, लेकिन पुलिस प्रशासन ने किशोरी और युवती की हत्या के बाद बोतल में पेट्रोल नहीं देने के निर्देश जारी किया है। सभी थाना प्रभारियों को निर्देश दिया गया है कि उनके क्षेत्र में अब किसी भी दुकान में पेट्रोल व डीजल नहीं बिकना चाहिए। जो लोग बेचते हैं उन पर रोक लगाए। इसके बाद भी अगर कोई नहीं मानता है तो सीधे कार्रवाई करे। पंप मालिकों को भी नोटिस देकर कहा गया है कि वे किसी भी सूरत में बोतल में पेट्रोल नहीं दे। अगर कोई दबाव बनाता है तो इसकी जानकारी पुलिस को दे। पंप में जनता की सुविधा के लिए पहले से तय सारी व्यवस्था करे। सरकार गिराने के लिए तरह तरह की साजिश रच रही बीजेपी। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने मंगलवार को कोडरमा में कहा है कि वर्ष 2019 में मेरी सरकार बनी, तभी से सरकार को गिराने के लिए विरोधी तरह तरह की साजिश रच रहे हैं। मुझे हर क्षण परेशान किया जा रहा है। सरकार गठन के बाद वर्ष 2020 में कोरोना महामारी के कारण मुझे विकट परिस्थितियों का सामना करना पड़ा। सरकार लोगों के जीवन और आजीविका को बचाए रखने के लिए प्रयासरत रही। ऐसे क्षण में भी विरोधियों ने सरकार के खिलाफ साजिश रची। वह कोडरमा में आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित कर रहे थे। गृह मंत्री अमित शाह ने Cm Hemant को सूरज कुंड में 27-28 अक्टूबर को दिया न्योता। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को न्योता भेजा है। हालाँकि अभी ये स्पष्ट नहीं है कि मुख्यमंत्री ने गृह मंत्री का न्योता स्वीकार किया है या नहीं। दरअसल 27 और 28 अक्टूबर को हरियाणा के सूरजकुंड में देश के सभी राज्यों के गृह मंत्रियों का चिंतन शिविर आयोजित किया गया है। देश की आंतरिक सुरक्षा से जुड़े मसलों पर चर्चा के लिए आयोजित इस चिंतन शिविर की अध्यक्षता केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह करने वाले हैं। इसमें राज्यों के गृह मंत्रियों को बुलाया गया है। अब चूँकि Jharkhand में गृह मंत्रालय Cm Hemant सोरेन के पास है, इसलिए केंद्रीय गृह मंत्रालय ने उन्हें भी न्योता भेजा है।
Jharkhand के तीन हज़ार कॉलेजों में शिक्षक नियुक्ति का रास्ता साफ। Jharkhand के कॉलेजों में अब विश्वविद्यालय को यूनिट मानकर शिक्षकों की नियुक्ति की जाएगी। विश्वविद्यालय को ही यूनिट मानकर आरक्षण तय होगा। विधानसभा के मानसून सत्र में लगाए गए Jharkhand राज्य विश्वविद्यालय विधेयक 2022 में इसका प्राविधान किया गया है। राज्यपाल रमेश बैस ने इस पर अपनी स्वीकृति प्रदान कर दी है। इसी के साथ यह संशोधन अधिसूचित होकर लागू हो गया। अभी तक कॉलेज शिक्षकों की नियुक्ति में विषयवार आरक्षण रोस्टर का निर्माण किया जाता था तथा इसी के अनुरूप नियुक्ति होती थी। यह संशोधन यूजीसी के दिशा निर्देश पर किया गया है। होटवार जेल के वीआईपी कैदी भोग रहे सुख, ईडी को मिली सूचना। ईडी ने बिरसा मुंडा केंद्रीय कारा होटवार के अधीक्षक हामिद अख्तर व Jharkhand पुलिस मुख्यालय को नोटिस भेजकर कुछ बिंदुओं पर जानकारी मांगी है। पूरा मामला मनरेगा घोटाला, एक हजार करोड़ के अवैध खनन व अधिवक्ता राजीव कुमार की गिरफ्तारी से संबंधित है, जिसमें जेल प्रशासन और Jharkhand पुलिस के कुछ अधिकारियों पर ईडी के आरोपितों को मदद करने का आरोप लगा है। ईडी ने बिंदुवार कई मामलों में जानकारी मांगी है। ईडी ने जेल अधीक्षक को भेजे गए नोटिस में बताया है कि ईडी के उपरोक्त मामलों में गिरफ्तार निलंबित आईएएस पूजा सिंघल, उनका चार्टर्ड अकाउंटेंट सुमन कुमार, मुख्यमंत्री का बरहेट विधानसभा क्षेत्र का विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा, नेताओं व नौकरशाहों का करीबी प्रेम प्रकाश व अमित अग्रवाल तथा कथित अपराधी बच्चू यादव और Jharkhand हाई कोर्ट के वकील राजीव कुमार होटवार जेल में बंद हैं। सुदेश महतो ने Hemant सरकार पर जमकर साधा निशाना। सरायकेला खरसावां जिला के चांडिला डैम स्थित शीश महल में मंगलवार को आजसू पार्टी का कोल्हान प्रमंडल स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन सह शपथ ग्रहण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। शपथ ग्रहण समारोह कार्यक्रम में मुख्य अतिथि आजसू पार्टी सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो उपस्थित हुए। इस दौरान सुदेश कुमार महतो ने करीब सात हजार आजसू पार्टी के पदाधिकारियों को पार्टी के सिद्धांतों की शपथ दिलाई। इस मौके पर आजसू सुप्रीमो सुदेश कुमार महतो ने Hemant सरकार पर निशाना साधते हुए कहा है कि वर्तमान सरकार को न तो Jharkhand के इतिहास का बोध है और न ही वर्तमान और भविष्य को लेकर कोई विजन और प्रतिद्वंदता नहीं है। कल के Jharkhand का स्वरूप कैसा हो, इसको लेकर पिछले बत्तीस महीनों से कार्यकाल में सरकार ने न तो कोई योजना बनाई और न ही कोई रोड मैप तैयार किया। लोहरदगा के किस्को बीडीओ अमित कुमार रिश्वत लेते गिरफ्तार। Jharkhand के लोहरदगा जिला के किस्को प्रखंड सह अंचल कार्यालय में मंगलवार को एंटी करप्शन ब्यूरो की टीम ने किस्को के प्रखंड विकास पदाधिकारी अनिल कुमार मिंज व इसी विभाग के कंप्यूटर ऑपरेटर परमानंद कुमार को रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरफ्तार किया। बता दें, आरोप है कि पंद्रहवें वित्त आयोग से अनुशंसित पंचायत समिति मद से संचालित नवाडीह गांव में वर्ष 2021-22 में नाली निर्माण योजना के नाम पर लाभुकों से रिश्वत की मांग की जा रही थी। इसी दौरान नारी निवासी अशफाक अंसारी द्वारा बीडीओ अनिल मिंज को बीस हजार रुपये तथा कंप्यूटर ऑपरेटर परमानंद कुमार को पाँच हजार रुपये रिश्वत लेते एसीबी की टीम ने गिरफ्तार किया।
आदिवासी मुद्दों पर आंदोलनरत युवाओं को एक मंच पर लाने की तैयारी। आदिवासी मुद्दों पर आंदोलनरत संघर्षरत जनजातीय युवाओं को एक मंच में लाने की कवायद शुरू कर दी गई है। इनमें वैसे युवाओं को जोड़ा जा रहा है या कार्यक्रम से जुड़ने वाले हैं जो C N T S P T act संशोधन के विरोध, स्थानीय नियोजन नीति के समर्थन, पेशा कानून और कुर्मी को एसटी में शामिल करने के विरोध में आंदोलनरत हैं। युवाओं के लिए ट्राइबल यूथ फेस्ट का आयोजन कर पूरे Jharkhand के बत्तीस जनजातीय समूह के युवाओं को एक मंच में लाने का प्रयास किया जा रहा है ताकि आदिवासी आंदोलनों को युवाओं के माध्यम से धारदार बनाया जा सके। वित्त रहित शिक्षक 20 दिसंबर को मुख्यमंत्री आवास का करेंगे घेराव। Jharkhand के वित्त रहित शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मियों ने मंगलवार को राजभवन के समक्ष महाधरना दिया। वित्त रहित संस्थानों के अधिग्रहण या घाटानुदान की मांग को लेकर यह आयोजन किया गया। बारिश के बावजूद कर्मचारी डटे रहे। संस्कृत स्कूल के शिक्षक पीले वस्त्र में और मदरसा के शिक्षक टोपी पहनकर विरोध करते दिखे। धरना के बाद राजभवन में ज्ञापन सौंपा गया। वित्त रहित शिक्षक संघर्ष मोर्चा के नेतृत्व में अब 8 नवंबर को मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री और शिक्षा सचिव को इससे संबंधित ज्ञापन देगा। इसके बाद 11 नवंबर को अपने अपने क्षेत्र के विधायक व सांसदों के आवास का घेराव करेंगे। वहीं 29 नवंबर को हजारों शिक्षक कर्मी शिक्षा मंत्री के आवास का घेराव करेंगे। 8 दिसंबर को सभी प्रमंडलों में धरना दिया जाएगा, जबकि 20 दिसंबर को मुख्यमंत्री के आवास का घेराव करने का निर्णय लिया गया है। बच्चों में किताबें पढ़ने की ललक जगाने के लिए रूम टू रीड अभियान शुरू। शहर के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा एक से पाँचवीं तक के विद्यार्थियों को पुस्तकालय में रोचक तरीके से पढ़ने की सुविधा मिलेगी। इसके लिए शिक्षा विभाग ने रीड टू रूम की शुरुआत की है। विभाग ने रीड टू रूम संस्था के साथ मिलकर शहर के तीस स्कूलों में लाइब्रेरी की शुरुआत की है। इसके लिए जिन स्कूलों का चयन किया गया है, वहां एक कमरे को विशेष ढंग से सजाया गया। लाइब्रेरी में छोटे छोटे वाक्यों के माध्यम से संदेश दिए गए। वहीं पेंटिंग, पोस्टर और कहानियों के जरिए बच्चों में सीखने की प्रवृत्ति विकसित करने का प्रयास किया गया है। छोटे छोटे टेबल कुर्सियां लगाई गई है, जहां बच्चे बैठकर पढ़ाई कर सकते हैं। Jharkhand में बदल रही हेमंत सोरेन की सरकार बीजेपी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष व राज्यसभा सदस्य दीपक प्रकाश ने मंगलवार को कहा है कि पंचायत चुनाव का परिणाम यह बता रहा है कि Jharkhand में हेमंत सोरेन की सरकार आने वाले ही दिनों में बदल रही है। Jharkhand में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पंचायत चुनाव नहीं कराना चाहते थे, लेकिन भाजपा के दबाव में उन्हें चुनाव कराना पड़ा। उन्होंने आरोप लगाया है कि हेमंत सोरेन सरकार ने जानबूझकर पंचायत चुनाव में पिछड़ों को आरक्षण से वंचित रखा। यह भी कहा है कि Jharkhand में केंद्र की योजनाओं को साजिश के तहत लटकाने का काम किया जा रहा है।
कोलकाता में गूंजा हेमंत सोरेन जिंदाबाद, इरफान अंसारी को Jharkhand लाने पर अड़े युवा। Jharkhand के विभिन्न जिलों से मंगलवार को 500 से अधिक युवाओं का जत्था कोलकाता पहुंचा। यह युवा मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, कांग्रेस प्रभारी अविनाश पांडे और विधायक इरफान अंसारी जिंदाबाद का नारा लगाते हुए इरफान अंसारी को कोलकाता से Jharkhand लाने की मांग कर रहे थे। युवाओं ने आक्रोश जताते हुए कहा है कि Jharkhand के कुछ नेता यहां प्रतिदिन कोयला तस्करी कर करोड़ों रुपए कमा रहे हैं और हमारे विधायक इरफान अंसारी के महज 48 लाख रुपए को कैश कांड का रूप देकर साजिश के तहत फंसाया है। गोविंदपुर साहेबगंज रोड पर एक साथ पकड़े गए गाय भैंस लदे 10 वाहन। धनबाद में एक बार फिर बड़े संख्या में मवेशी लदे वाहन पकड़े गए हैं। गुप्त सूचना के आधार पर गोविंदपुर साहेबगंज मुख्य सड़क पर भूतगड़िया के पास पूर्वी टुंडी थाना के गश्ती दल ने सोमवार की देर रात लगभग दो बजे जांच के क्रम में 10 ट्रक पकड़े। इनमें मवेशियों को ठूंस कर ले जाया जा रहा था। जांच के बाद सभी ट्रकों को जब्त कर पुलिस थाने ले आई है। Ranchi में आपके द्वार कार्यक्रम में पंद्रह हजार आवेदन मिले। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का आयोजन मंगलवार को Ranchi जिले के 12 प्रखंडों की अलग अलग पंचायतों में किया गया। Ranchi नगर निगम के वार्ड नंबर 13 और 14 में भी कार्यक्रम का आयोजन किया गया। विभिन्न पंचायतों में आयोजित शिविर में लोगों की शिकायतों का ऑन द स्पॉट निष्पादन भी किया गया। उन्हें सरकार की लोक कल्याणकारी योजनाओं की जानकारी दी गई। इस दौरान कुल पंद्रह हजार दो सौ दो आवेदन प्राप्त हुए। इनमें सात हजार छियालीस आवेदनों का ऑन स्पॉट निष्पादन किया गया, जबकि पंद्रह आवेदन अस्वीकृत किए गए। शेष का निष्पादन किया जा रहा है। Ranchi से सऊदी अरब, दुबई, थाईलैंड, चीन के लिए जल्द ही उड़ान शुरू करे मंत्री। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने नई दिल्ली में मंगलवार को नागरिक उड़ान मंत्री से कहा है कि Ranchi में अंतर्राष्ट्रीय उड़ान शुरू करने के लिए सभी साधन मौजूद हैं। Ranchi से सऊदी अरब, दुबई, थाईलैंड, चीन आदि देशों के लिए जल्द ही उड़ान शुरू करने का आग्रह किया। उन्होंने कहा है कि राज्य सरकार इस काम में अपना पूरा सहयोग देगी। इसके अलावा मंत्री ने कार्गो के लिए भी राज्य सरकार द्वारा जमीन उपलब्ध कराने का प्रस्ताव रखा। बता दें, मंत्री मिथिलेश ने विज्ञान भवन नई दिल्ली में नागरिक उड़ान मंत्रालय भारत सरकार के तत्वावधान में आयोजित बैठक में Jharkhand सरकार के प्रतिनिधि के रूप में शामिल होकर राज्य सरकार का पक्ष रखा। Ranchi पटना के लिए उनतीस को चलेगी छठ स्पेशल ट्रेन। Ranchi रेल मंडल के द्वारा भेजे गए प्रस्ताव को स्वीकृति देते हुए रेल मंत्रालय ने छठ स्पेशल ट्रेन चलाने की अनुमति दे दी है। यात्रियों की सुविधा और यात्रियों की अतिरिक्त भीड़ को कम करने के लिए Ranchi पटना Ranchi के लिए छठ स्पेशल ट्रेन का परिचालन होगा। Ranchi से यह ट्रेन उनतीस अक्टूबर की रात्रि ग्यारह बजकर दस मिनट पर रवाना होगी, जो लोहरदगा, टोरी, लातेहार, बरवाडीह, डाल्टनगंज, गढ़वा रोड, सोननगर, जहानाबाद होते हुए दूसरे दिन सुबह साढ़े दस बजे पटना पहुंचेगी।
पूर्व शिक्षा मंत्रियों ने जैक पर उठाए सवाल। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की ओर से ऑनलाइन पंजीयन फॉर्म और ऑनलाइन परीक्षा फॉर्म के लिए शुल्क लिए जाने का पूर्व शिक्षा मंत्रियों ने विरोध किया है। उन्होंने कहा है कि जब विद्यार्थियों को ऑफलाइन फॉर्म नहीं मिल रहे और व्यवस्था ऑनलाइन है तो शुल्क क्यों लिया जा रहा है? यह मनमानी नहीं चलेगी। परीक्षा के अलावा अन्य जरूरी शुल्क लिया जाना सही है, लेकिन जो फॉर्म ही नहीं लिया जा रहा उसकी राशि लेना समझ से परे है। राज्य सरकार समेत शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को इस पर हस्तक्षेप करना चाहिए और इसे वापस लेना चाहिए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.